दोस्तों क्या आपके मोबाइल में chrome browser से notification आता है और आप खोज रहे हैं कि chrome की notification kaise band करें, तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। आज मैं इस video में आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे chrome में वेबसाइट की notification बंद किया जाता है। दोस्तों आप जाने या अनजाने में किसी न किसी वेबसाइट की notification अलाउ कर देते हो और बाद में उन वेबसाइट की तरफ से बहुत सारे ऐसे notification आते हैं जो आपके लिए इतना ज़रूरी ना हो, या फिर वह मालवेयर वेबसाइट की तरफ डायरेक्ट हो जाता है और ऐसे में आपके फ़ोन के लिए बहुत बड़ा खतरा बन सकता है। जब मैसेज पॉर्न वेबसाइट द्वारा भेजे जाते हैं तो वह बहुत गंदे होते हैं और हमें डर लगता है कि हमारे बच्चे उन मैसेज को ना देखें, इसलिए हम उन notification को बंद करना चाहते हैं। इसलिए मेरी राय में ऐसे notification को डिसअलाउ करना ही सही कदम है। अब आपके मन में यह सवाल ज़रूर आता होगा कि आखिर chrome की notification बंद करें भी तो कैसे करें। अगर आप भी ऐसे ही अनचाहे और गंदे notification से परेशान हैं और आप इन notification को बंद करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हो। आज के इस video में आपको बताने जा रहा हूं कि chrome के इन गंदे और अनावश्यक notification को बंद कैसे करते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले chrome browser को ओपन करें। ओपन करने के बाद राइट साइड में कॉर्नर पर थ्री डॉट का जो आइकन दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करें। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद यहाँ नीचे सेटिंग पर क्लिक करें। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ आपको साइट सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। अब आपको यहाँ साइट सेटिंग पर क्लिक करना है। साइट सेटिंग पर क्लिक करते ही आपको अनेक सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आपको notification को सेलेक्ट करना है। तो जैसे ही आप notification पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको उन तमाम वेबसाइट की लिस्ट दिखाई देगी जिनको मैंने ब्लॉक और अलाउ कर रखा है। तो यहाँ मैंने 98 वेबसाइट को ब्लॉक कर रखा है और 33 को अलाउ कर रखा है। मान लीजिए मैंने किसी वेबसाइट को ब्लॉक करना है तो उसके लिए मैं उस वेबसाइट पर क्लिक करूँगा और notification को ऑफ कर दूँगा और यहाँ वापस आते हैं। वापस आने पर आपने देखा कि पहले जो 98 ब्लॉक दिखा रहा था अब 99 हो गया है और अलाउ 32 हो गया है। तो मैंने जिस वेबसाइट को ब्लॉक किया था वो सक्सेसफुली ब्लॉक हो गई है। इसी प्रकार आप भी जिस वेबसाइट को ब्लॉक करना चाहते हो उसे आसानी से ब्लॉक कर सकते हो और उसके नेटिव नोट और उसके notification को भी ब्लॉक कर सकते हो। फिर आपके पास उस वेबसाइट से कभी भी कोई notification नहीं आएगा। और अगर फ्यूचर में आपको उस वेबसाइट को notification को अलाउ करना है तो उसे इसी प्रकार अलाउ भी कर सकते हो। अगर आप एड्स और पॉपअप को भी ब्लॉक करना चाहते हो तो उसके लिए यहाँ पॉपअप पर क्लिक करें और उसे ऑफ कर। इसी प्रकार एड्स को बंद करने के लिए एड्स पर क्लिक करें और यहाँ से उसे ऑफ कर दें। इस प्रकार आप पॉपअप और एड्स को भी बंद कर सकते हो। क्योंकि आज का यह वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी ही नई नई इंटरनेट से जुड़ी जानकारी प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें, उसे ऑल पर सेलेक्ट करें ताकि मैं जो भी जानकारी शेयर करूं वो आप तक पहुंचे सबसे पहले। Thank you दोस्तों, नमस्कार।